हेलो दोस्तों, Terra Luna के रिगार्डिंग बात करने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा अच्छी अच्छी न्यूज़ भी आ रही है, कुछ गुड न्यूज़ भी निकल के आ रही है मार्केट को लेके और Terra Luna को लेकर भी। आपकी कुछ क्वेरीज भी थी जैसे कि आई बी सी प्लान और नया जो प्रपोजल इन्होंने रिसेंटली ट्वीट किया है, सारी चीज़ें आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है, तो लास्ट तक वीडियो में बने रहेगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है। अभी अगर प्राइस की बात करें तो वन नाइन तक आ चुका है। जैसा कि कल मैंने वीडियो जब बनाया था, जब Terra Luna लगभग हंड्रेड परसेंट डबल हो गया था इसका प्राइस, तो सभी लोगों का ये कहना था कि जो इसकी कम्युनिटी है वो बर्न एड्रेस में अपने टोकन सेंड कर रही है और ये अभी कुछ घंटों बाद वापस से प्राइस इसका डाउन आ ही जाएगा। लेकिन अगर आप देखोगे तो इसका प्राइस हाई जो गया था टू वन तक गया था, यानी कि काफ़ी ऊपर गया था और अभी थोड़ा बहुत डाउन में है, लेकिन उतना नहीं है जितना लोग प्रिडिक्ट कर रहे थे। बोल रहे थे कि वापस से ये बहुत ज़्यादा डाउन आ जाएगा, यानी कि चार जीरो यहाँ पर हो जाएंगी, या फिर ये नाइन जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर वन वन और वन टू के आसपास आ जाएगा, यानी कि लगभग आधा हो जाएगा वापस। ऐसा हुआ नहीं है जैसा कि आप देख सकते हो, यानी कि प्राइस वहीं पर रुक गया क्योंकि बर्निंग हुआ है टोकन्स का, अभी वो वापस नहीं आ सकते, ये चीज़ डिक्लेयर हो चुकी है। सीधे सीधे इसके अपडेट्स की ओर बढ़ते हैं क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। सबसे पहले मैं आपको थोड़ी सी गुड न्यूज़ देना चाहूँगा क्योंकि भैया मार्केट में हलचल मची हुई है, इस वजह से थोड़ी सी गुड न्यूज़ देना जरूरी है, लोग पैनिक भी हो रहे हैं। सबसे पहले शिबा इनु और डोजकॉइन के लिए बता रहा हूँ। हालांकि ये शिबा इनु डोजकॉइन के लिए बताने का मेरा रीजन ये बिल्कुल भी नहीं है कि मैं शिबा और डोजकॉइन को प्रमोट कर रहा हूँ जो भी, लेकिन क्रिप्टो के लिए कहीं ना कहीं अच्छा है क्योंकि जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्रेकिंग न्यूज लिखी है कॉइन हब की तरफ से, भैया छोटे मोटे ट्विटर हैंडल की तरफ से भी नहीं है कि जो बैलेंसिगा है is now accepting S I B and Dogecoin. तो भैया ये काफ़ी बड़ी बात है। और बिटकॉइन के भी दो और ए टी एम बन चुके हैं, यानी कि जो कैश से क्रिप्टो खरीदने वाला जो सिस्टम है वो थोड़ा और बढ़ता जा रहा है वर्ल्ड वाइड। तो यहाँ से पता चलता है कि जो एक्सेप्टेंस है क्रिप्टो की वो कहीं ना कहीं बढ़ती जा रही है। और एक चीज़ आप और ध्यान रखना, अगले ही महीने में भैया क्रिप्टो एक्सपो इवेंट है, वो भी एशिया वाली, एशिया क्रिप्टो एक्सपो इवेंट, जो जैसा कि दुबई एक्सपो इवेंट हुई थी वैसा का वैसा एक और इवेंट होने वाला है, लेकिन ये एशियन कंट्रीज करने वाली है, ठीक है। और यहाँ पर इसका जो इम्पैक्ट है वो काफ़ी अच्छा नेगेटिव है, पॉजिटिव रह सकता है। रीज़न ये था क्योंकि पहले जब दुबई एक्सपो इवेंट हुआ था तो वहाँ पर थोड़ा बहुत रसिया यूक्रेन का जो इम्पैक्ट था, निगेटिव इम्पैक्ट, वो खुद ज़्यादा था, लेकिन अभी वो न्यूट्रल हो चुका है कहीं ना कहीं, तो उस चीज़ का भी आप ध्यान रखना। और शिबा इनु के रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा रूमर्स थे आज आज के दो दिन पहले तक कि वो शिबा इनु का प्राइस जीरो हो जाएगा या जो भी है, प्रिडिक्शन इस तरह के लगाए जा रहे हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा है। मार्केट की अगर देखें तो भैया शिबा यहाँ से रैली पकड़ने को दिखाई दे रहा है, ऐसा लग रहा है कि शिबा कभी भी ब्लास्ट कर सकता है। तो अगर आपने इसमें एंट्री ले रखी थी डाउन पर, या अभी भी जैसे डाउन गया था तो वहाँ पर एंट्री लिए, तो आपको इसको होल्ड करके रखना है क्योंकि ये वाकई में कभी भी किसी भी दिन थोड़ा अच्छा खासा हमें प्रॉफिट देके जा सकता है। इसके अलावा लूना की अगर बात करें, क्योंकि टॉपिक वही है हमारा वीडियो का, Luna is trending hashtag one on coin market cap. अभी कॉइन मार्केट कैप पर नंबर वन पर ट्रेंड कर रहा है लूना, क्योंकि खबरों में सबसे ज़्यादा है, चाहे वो निगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो। जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था कि ये ट्विटर पर भी ट्रेंड कर रहा है, जैसा कि अभी भी आप देखोगे तो भैया बिजनेस फाइनेंस ट्रेंडिंग में आ रहा है, बर्न लूना है, यानी कि लूना इसमें इन्वॉल्व है, तो लूना काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है अभी हर जगह पर, कहीं भी आप देख लो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में बना हुआ है। अभी जैसा कि ये देखो B S C GeM alerts Luna के रिगार्डिंग, हर कोई लूना को ही कहीं ना कहीं लूना के रिगार्डिंग तीन चार तीन चार ट्वीट तो कर ही रहा है, बड़े बड़े जो अकाउंट है। ये तो रही गुड न्यूज़ की बात। इसके अलावा Terra Luna जो इनका ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है वहाँ से भी कुछ न्यूज़ निकल कर आई है और इस इनके बारे में कुछ लोग क्वेश्चन भी कर रहे थे प्रीवियस वीडियो के अंदर भी।
तो ये चीज़ मैं आपको करने वाला। अब यहाँ से इन्होंने आई बी सी प्लान की बात की है, जो आई बी सी चैनल्स हैं। अब लोग पूछ रहे हैं कि आई बी सी चैनल्स क्या है, इसका मतलब क्या है भैया, क्या क्या होता है इसका मतलब, जो भी है बता दो। तो आई बी सी चैनल्स जो होते हैं, जैसा कि इन्होंने अपने तीन थ्रेड में बात की है, तो मैं सीधे सीधे आपको बता देता हूँ कि जो यू एस टी और जो लूना का जो चेन है, जो इकोसिस्टम था इसका, जो भी कहने का मतलब जिस जिन लोगों को भी लॉस हुआ यहाँ पर, कहने का मतलब अगर आप देखोगे बट not disabled, यानी कि जो आई बी सी चैनल थे वो क्लोज थे लेकिन डिसेबल नहीं हुए थे, और उसको अभी वापस से ये ऑन करना चाहते हैं, यानी कि इनेबल करना चाहते हैं। इस यही इस प्लान का मतलब ये होता है, जैसा कि अगर आप प्रपोजल डिटेल में भी जाओगे, एक मिनट में आपको ले जाके दिखाता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर लिखा हुआ है री इनेबल आई बी सी। अब आई बी सी का मतलब ये होता है, यहाँ पर आपको दिखेगा कि this proposal re enable and unlock the transfer of U S T and Luna between chains, यानी कि आपको पता होगा जो Terra Luna coin है या फिर यू एस टी कॉइन है वो अलग अलग चेन्स पर बना हुआ है, यानी कि क्रॉस चेन पर। जैसा कि इसकी खुद की ब्लॉकचेन तो है ही, लेकिन ये ई आर सी ट्वेंटी पर भी आपको मिलेगा, कुछ एक्सचेंजेस में आप देखिएगा आपको वहाँ पर भी मिलेगा, वेब ट्वेंटी पर भी इसके टोकन अवेलेबल है, सोलाना पर भी अवेलेबल है, यानी कि ये क्रॉस चेन में अवेलेबल है। अब लोगों का जैसे I B C D C I B C जो चैनल थे वो डिसेबल होने का मतलब ये था कि जिनके पास वेब ट्वेंटी टोकन रखा हुआ था तो वो उसको कन्वर्ट नहीं कर पा रहे थे ई आर सी ट्वेंटी में या फिर किसी अदर ब्लॉकचेन के अंदर। तो इसी चीज़ को ये ओपन करवाना चाहते हैं। इससे फ़ायदा सिर्फ ये होगा कि जैसा कि मैंने आपको कल भी बताया था कि इनका ई आर सी पर more than ten billion supply है, तो किसी किसी एक्सचेंजेस पर सिर्फ ई आर सी ट्वेंटी ही अवेलेबल हो रहा है और अच्छे से वो शो कर रहा है, और किसी पर वेब कर रहा है। तो लोग चाहते हैं थोड़ा बहुत कन्वर्ट करना, जैसा कि सोलाना है उन्होंने बिल्कुल बंद कर दिया था शुरू के स्टार्टिंग के तीन दिन में, तो सभी लोग चाहते थे कि वो सोलाना ब्लॉकचेन से ई आर सी या वेब ट्वेंटी पर आ जाए, तो उस चीज़ को ये इनेबल करने वाले हैं। लेकिन ये थोड़ा सा प्रपोजल अभी डिले हो रहा है टेक्निकल इशू की वजह से, और दोबारा से ये प्रपोजल रीअसाइन कर दिया है, यानी कि ये भी आने वाले कुछ समय में कहने का मतलब ऑन होता हुआ नजर आएगा, तब जाकर लोग कहने का मतलब ये जो क्रॉस चेन है वहाँ पर अपने आप को कन्वर्ट कर पाएंगे अपने टोकन्स को। जैसा कि कोई ई आर सी से वेब ट्वेंटी पर आना चाहता है तो ये आपकी क्वेरी अच्छे से सोल्व हो गई होगी। अगर आई बी सी से रिलेटेड आपकी और कोई क्वेरी है तो आप कमेंट में जरूर बता देना। अब सबसे बड़ी बात जो कि पहले से ट्रेंड कर रही थी, यानी कि सीजेड बाइनेंस के जो सी ई ओ है भैया, वो पहले भी बोल रहे थे जो हार्ड फोर्क प्लान है जिसमें ये नया टोकन लाने वाले हैं नई ब्लॉकचेन के अंदर, उसको ये बोल रहे थे पहले भी स्टूपिड प्लान। अब जैसा कि यहाँ पर इनके कम्युनिटी मेंबर ने बोला है, जो कि लूना लूना लूनाटिक्स होगा, एक लूना होल्डर होगा, लेकिन काफ़ी बड़ा ट्विटर हैंडल है, इन्होंने बोला है हार्ड फोर्क प्लान को कहीं ना कहीं इन्होंने एक समराइज करके बताया कि उससे क्या सोल्यूशन मिलने वाला है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन दोबारा से बता देते हैं धीरे धीरे कि final solution of Terra money stable one in community. तो पहला ही रहने वाला है hard fork to Terra two, यानी कि जो terra का नया टोकन आएगा तो उसको नई ब्लॉकचेन पर लाएंगे तो हार्ड फोर्क होने वाला है। ये चीज़ मैंने आपको अच्छे से समझा दी। और जिसका सिंबल Terra Luna रहने वाला है, जैसा कि अभी वाला है, और अभी वाले का नाम चेंज होकर रहने वाला है Luna classic, L U N C, ये उसका सिंबल रहने वाला था। और वो इसी सप्लाई के साथ कहने का मतलब रिमेन रिटेन करने वाला था मार्केट के अंदर। दूसरी जो चीज़ थी, it snapshot of the all the holdings before collapse trigger and provide holders with new Luna two और यू एस टी एज वेल, यानी कि ये स्नैपशॉट लेके रखेंगे ट्रांजैक्शन के कि जिन्होंने भी ये खरीदा होता या जो भी लॉस में थे यू एस टी और लूना की वजह से, उनको जो नए टेरा लूना टोकन होने वाले हैं टेरा टू, वो कैसे कैसे बांटे जाएंगे, उसी बेसिस पर बांटे जाएंगे, ये इनका कहना था। इसके अलावा इसका एक सोल्यूशन ये दिखा रहे थे, create new better chain with, अब चेन नहीं बनेगी ये उसका सोल्यूशन तो नहीं है, लेकिन नई चेन आ जाएगी तो हाँ उसमें जो ये पिक आए थे तो उस नई वाली चेन में वो चीज़ नहीं रहने वाली है, तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा सिक्योरिटी के मामले में इन्हेंस होने वाला था। Pool to repay old U S T peg, अब जिनका भी यू एस टी में प्रॉब्लम हुआ था उसकी ब्लॉकचेन की वजह से उसमें जो भी प्रॉब्लम आई थी तो वो उनको वापस मिलने वाला है जिनको भी भारी मात्रा में लॉस हुआ है। इसके बाद में बिल्ड, ये ये बिल्डर लिखा हुआ है, इसका बिल्डर होता है, आई I think ये आई ही है, इसमें इन्होंने थोड़ा कैपिटल में लिखा हुआ है, कंफ्यूज हो गया सॉरी। तो ये चीज़ जो लिखने का मतलब है ये था कि यू एस टी जो यू एस टी जो टोकन है उसका भी नया टोकन आएगा कहीं ना कहीं, ऐसा ये बोल रहे हैं। लेकिन हार्ड फोर्क प्लान के अंदर सिर्फ टेरा लूना के रिगार्डिंग ही बात हो रही थी, जैसा कि मैंने प्रपोजल देखा और आपको भी दिखाया था। अब इन भाई साहब ने टेरा जो यू एस टी है उसका भी नया टोकन लाने की बात की है, तो ये अभी तक मार्केट में मुझे तो कहीं नहीं नजर आए, लेकिन इन्होंने बोला है तो चलो ठीक है। लेकिन इस पर जो कहने का मतलब रिएक्शन है सीजेड बाइनेंस के सी ई ओ का, उन्होंने बोला कि this won't work. इन्होंने पहले भी इस प्लान को स्टूपिड बोला और अभी भी बोल रहे हैं कि this won't work, forking does not give the new fork any value, यानी कि जो नए जो टोकन आने वाले हैं मार्केट के अंदर, वो जो पहले जिनको भी लॉस हुआ है या जो भी प्रॉब्लम हुई है, जैसा कि वो ट्रांजैक्शन के स्नैपशॉट की वजह स्नैपशॉट की मदद से उनको ये जो चेन देने वाले थे, कहने का मतलब टोकन देने वाले थे सॉरी, तो वो कैसे देंगे, यानी कि जिन लोगों ने फिर लो पर खरीदा था या उनको नहीं मिलने वाले हैं, या तो ऐसा सीन होने वाला है, क्योंकि ये अच्छे से भी इन्होंने एक्सप्लेन भी नहीं किया, तो इस पर काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन बना हुआ है। अब इन्होंने एक चीज़ और हाईलाइटेड की, यहाँ पर ध्यान देने वाली, अच्छे से देखना कि both the both on chain and the off chain, यानी कि एक्सचेंजेस की बात करें, यानी कि जो स्नैपशॉट है और जो ट्रांजैक्शन है वो ये ज़्यादातर कहाँ से कैच कर पाएंगे, वॉलेट से, यानी कि यूनिस्वैप हुआ या फिर जहाँ पर भी स्वैपिंग होती है दोस्तों, जो होल्डर्स में काउंट होते हैं उन्हीं पर ये देख पाएंगे। अगर ये बी एस सी स्कैन पर भी देखेंगे या इथर स्कैन पर भी देखेंगे या खुद के एक्सप्लोरर पर देखेंगे तो इनको वही लोग शो होने वाले हैं जो वॉलेट से स्वैपिंग कर रहे हैं। अब उनका क्या होगा जो एक्सचेंजेस पर बाय करके रखें, और ज़्यादातर टेरा लूना की अगर बात की जाए तो भैया एक्सचेंजेस पर ही वो बाय किया हुआ है लोगों ने, क्योंकि सभी एक्सचेंजेस पर वो अवेलेबल है, इसी वजह से। तो स्नैपशॉट हर किसी का अरेंज करना काफ़ी मुश्किल हो सकता है, तो लोगों को इक्वली तरीके से कहीं ना कहीं जो नए टोकन होने वाले हैं वो मिलेंगे नहीं, ये इनका कहना है और कहीं ना कहीं वैलिड पॉइंट है। और इस पर रिएक्शन वापस से जो do on है इसके को फाउंडर उन्होंने दिया है कि हाँ ये थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन इसका भी हम सॉल्यूशन जल्द ही लेकर आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये क्लियर हो चुका है कि जो हार्ड फोर्क प्लान है उसी के साथ आगे बढ़ने वाली है लूना फाउंडेशन।
अब इसमें थोड़ी सी पॉजिटिविटी और ये दिखाई दी है कि जैसा कि हम जानते हैं कि पिछले दो तीन दिनों से do on जो कि कोई ट्वीट वगैरह नहीं कर रहे थे, लोग इस वजह से थोड़ा सा परेशान थे कि भैया इतनी बड़ी प्रॉब्लम हो चुकी है और जो इनके फाउंडर हैं वो कोई भी कोई भी ट्वीट नहीं कर रहे हैं, एक्टिव नहीं रह रहे ट्विटर पर, तो ये थोड़े प्रॉब्लमेटिक था। लेकिन नौ घंटे पहले उन्होंने ट्वीट किया है, to clarify as I have noted multiple times, I don't think sending tokens to his this burn address is a good idea. यानी कि जो कल वाली बात थी जब कम्युनिटी जो लूनाटिक्स थे, लूना होल्डर्स थे, वो अपने टोकन बर्न एड्रेस में सेंड कर रहे थे, तो इन्होंने बोला कि ये अच्छा आइडिया नहीं है, यहाँ से सिर्फ आपको ये चीज़ मिलने वाली है कि आपको सिर्फ लॉस होने वाला है, you lose your tokens. यानी कि इन्होंने कहीं ना कहीं डायरेक्टली ये बोला है कि भैया किसी को भी बर्न एड्रेस में अपने टोकन सेंड करने की जरूरत नहीं है। हालांकि जैसे ही वो सेंड वगैरह किए थे तो भैया प्राइस तो पंप हुआ है। अगर ऐसा ही होता रहा, हालांकि कम्युनिटी पूरे टोकन तो बर्न नहीं कर सकती, इतने भी कौन महान हो रहे हैं, अब पता नहीं कौन लोग ये कर रहे हैं, लेकिन मेरे जैसे लोग जिन्होंने एक रुपये की प्राइस पर भी थोड़ा बहुत खरीदा था, फिर काफ़ी ज़्यादा डाउन चला गया था, फिर भी खरीदा था, इसलिए मेरा तो थोड़ा बैलेंस हो चुका है, अभी थोड़ा बहुत प्रॉफिट में ही नजर आ रहा है मेरा पोर्टफोलियो लूना की अगर मैं बात करूँ तो। लेकिन उनका क्या, जिन लोगों ने इसको सौ रुपये के ऊपर खरीदा था वो तो भारी लॉस में है, तो उनके पास टोकन भी ऐसा थोड़ी कि मिलियन में पड़े होंगे, क्योंकि उन्होंने तो पहले काफ़ी ज़्यादा लॉस किया हुआ है, तो वो अपने टोकन क्यों सेंड करेंगे बिना वजह। तो ये पॉइंट भी इनका सही है। लेकिन जो भी हुआ कल की डेट में उससे प्राइस तो पंप हुआ है, ये चीज़ को भी डिनाई नहीं किया जा सकता। अब जो आखिरी न्यूज़ है और वो कहीं ना कहीं Terra Luna के लिए गुड न्यूज़ है कि जैसा कि टायर वन एक्सचेंजेस थे काफ़ी, स्टार्टिंग में बाइनेंस था, then Coinbase, WazirX, CoinSwitch, Kuber, जितने भी इंडियन एक्सचेंज थे लगभग सभी ने ट्रेडिंग जो थी लूना की वो बंद कर दी थी। सबसे बाद में ओकेक्स ने भी किया था, लेकिन अभी सबके बाद देखा जाए तो अभी लगभग सभी एक्सचेंजेस पर इसकी ट्रेडिंग वापस से ऑन हो चुकी है, लेकिन ओकेक्स पर बंद थी कल तक भी। अभी इन्होंने तीन घंटे पहले ट्वीट करके बताया है कि जो ये सारे जो इतने सारे जो पेयर हैं जिसमें लूना भी, हमें लूना से मतलब है, तो लूना जो टेरा मनी है यू एस डी सी के साथ इसका जो ट्रेडिंग पेयर है वो अवेलेबल कर दिया है इन्होंने। तो ये थोड़ी सी गुड न्यूज़ है कि ओकेक्स को भी पता चल गया कि लूना मार्केट में रहने वाला है भाई लोग, तो इस वजह से इन्होंने वापस इसको रीलिस्ट कर दिया है। तो ये एक गुड न्यूज़ है क्योंकि ओकेक्स काफ़ी बड़ा एक्सचेंज है, वो टायर वन एक्सचेंजेस है। अब इसके अलावा अगर आगे कोई भी अपडेट आती है तो मैं तुरंत आपको बता दूंगा ऑन the spot video बनाकर, तो चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिए। फिलहाल के लिए ये था, बाय बाय, thank you.